इस वर्ष के दादा साहिब फाल के पुरसकार का सम्मान प्राप्त कर रही हैं हिंदी सिनिमा में अतुल्निय योगदान के लिए हिंदी फिल्मों की जानी मानी प्रतिष्ठित अविनेत्री सूश्री आशा पारिक जी और अब मैं माननिय राष्ठपती महोधिया से अनुरोध करती हूँ कि कृप्या दादा साहिब फाल के पुरसकार प्रदान करने के लिए आगे आएं जोरदार तालियों के लिए तैयार हो जाएं क्योंकि मंच पर पढ़ा रही हैं दादा साहिब फाल के पुरसकार ग्रहन करने के लिए बहु मुखी पतिभा संपन दिगज अभिनेत्री सूश्री आशा पारिक जी जिनोंने दशकों तक अपने अभिने से हम सभी फिल्म प्रेमियों का दिल जीता है प्रक्यात फिल्म अभिनेत्री, शास्त्य संगीत में पारंगत, सुश्री आशा पारिक जीने महद, दस वश्क के उम्र में उन्नी सब बावन में विमल रॉय के फिल्म से दुनिया में कदम रखने के बाद ले आदी सदी से अधिक समय तक अपने अभिने से हम सब का दिल मो सब्सक्राइब जादे मारे बाव्डिक घरजस्टा समधिश्टा इखने केुछ कार्वावद, अधिक ए तक न अधिक, माझत व्यंज्ड रॉय चटा समय वाद धी से वोटे अन्नी समय टिल्स फिल्ड बावार के सबने कार्वा जीराग, चिराग, बदन टुर्ण, मैदु उन्सट के फिल्म देखे देखो लेकिन उनका सफर बेहद इतिहासिक फिल्मे उन्होंने अपने इस फिल्मी सफर में हमें दी हैं तीसरी मंजिल दो बदर नुपकार, चिराग, कारवां, बहारों के सपने, मैं तुलसी तेरे आंगन की और फिल्म कटी पतंग से अपने शिकर पर पहुंची हिंदे सिनमा में अप्रतिम योगदान के लिए डादा साहिब पाल के पुरसकार से समानत आशा पारिक जी डादा साहिब पाल के वादे रेकिन पर आशा पारिक से निमाटिक एक्सलेंस, and now I request a very very own and wonderful Aashadji to speak her mind, her emotions, Ma'am, हम आपको सुना चाहेंगे, सब आपको सुना चाहेंगे, पुरा देश आपको सुना चाहेंगे, पुरा देश आपको सुना चाहेंगा, ladies and gentlemen, Aashad Parik, welcome, Aashad Parik ji. Honorable President of India, Shri Mati Draupati Murmu, Honorable Minister for INB, Shri Anurag Singh Thakur, dignitaries on the dais, ladies and gentlemen, it is a huge honor to have received the Dadasai Palke Award. It makes me very grateful that the recognition comes to me just one day before my 80th birthday. This is the best honor I could get from the Government of India. I would like to thank the Judy for the recognition that they have bestowed upon me my long journey and fulfilling the journey in the film industry. I have been in this industry for the last 60 years and still continue to be attached to the industry in my own small way. Our film industry is the best place to be in, and I would like to suggest to the youngsters who are in this industry to have perseverance, determination, discipline, and to be grounded. And I congratulate all the awardees tonight. Thank you very much. Thank you very much.